बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बोर्ड के इम्तिहानात में भी INTERVIEW QUESTION आता है, INTERVIEW QUESTION पूछा जाता है, जिसमें हमें आठ या दस सवालात तैयार करना पड़ते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये जो मैंने इस वीडियो में सवालात तैयार किया हूँ वो मोस्ट कॉमन है। आप किसी का भी इंटरव्यू लें, उनको आप ये सवालात पूछ सकते हैं। बोर्ड के इम्तिहान में अक्सर सवाल इस तरह आता है, prepare ten questions to interview a successful person. Successful person कोई भी हो सकता है, एक स्पोर्ट्स पर्सन हो सकता है, सुपरस्टार हो सकता है, म्यूजिशियन हो सकता है। तो आप ये सवालात किसी को भी पूछ सकते हैं। Dear students, listen attentively and try to understand. सबसे पहले जिन साहब को आपने इंटरव्यू के लिए मदऊ किया है, अगर वो आए, जब वो आए तो आपका फर्ज है कि उन्हें, उनका आप इस्तकबाल करें, खुशामदीद, welcome, सुस्वागतम। उन्हें आपको welcome कहना होगा, welcome sir, welcome madam, welcome sir, welcome madam, welcome ma'am. इस्तकबाल करने के बाद में you should shake hands with him, उनसे मुसाफा कीजिए। उसके बाद में बैठने के लिए रिक्वेस्ट कीजिए, प्लीज बी सीटेड। बैठने के बाद में आप उनसे ये सवाल पूछ सकते हैं। Dear students, listen attentively and try to understand. How do you feel, how do you feel, how do you feel at the zenith of success? How do you feel after achieving a great success? How do you feel achieving a great success? अजीम कामयाबी हासिल करने के बाद, अजीम कामयाबी हासिल करने पर आपको कैसे, आपको कैसे महसूस होता है, आपको कैसे, आपको कैसा महसूस हो रहा है? आप उनको इसमें से कोई एक सवाल पूछ सकते हैं डियर स्टूडेंट्स, या आप इनमें से कोई एक सवाल से आपका इंटरव्यू शुरू कर सकते हैं। How are you feeling, how are you feeling at the zenith of success? How are you feeling after achieving a great success? How are you feeling achieving a great success?
अजीम कामयाबी हासिल करने पर, अजीम कामयाबी हासिल करने के बाद आपको कैसे महसूस हो रहा है, आप क्या महसूस कर रहे हैं, कैसे महसूस कर रहे हैं, आपको कैसे महसूस हो रहा है, आपको कैसे लग रहा है। आप इनमें से भी कोई सवाल, किसी सवाल का इंतखाब आप कर सकते हैं। उसके बाद आप ये सवाल पूछ सकते हैं, when and how, when and how did you start your journey in this field, when and how did you start your journey in this field. आपने इस मैदान में, आपने इस मैदान में कब और कैसे सफर शुरू किया, आपका सफर इस मैदान में कब और कैसे शुरू हुआ, ये सवाल पूछ सकते हैं। उसके बाद what difficulties and problems did you face particularly in the early stages. Dear students, इब्तिदा में हर काम में मसाइल और मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, तो आप उनसे ये सवाल पूछ सकते हैं, what difficulties and problems did you face particularly in the early stages. इब्तिदाई मरहलों में, इब्तिदाई मरहलों में आपको किन मसाइल, किन मसाइल और मुसीबतों का सामना करना पड़ा। आप उनसे पूछ सकते हैं कि खुसूसन इब्तिदाई मरहलों में आपको किन मसाइल और परेशानियों का सामना करना पड़ा। उसके बाद ये सवाल पूछ सकते हैं, what challenges had you to face particularly during the initial stages. ये सवाल पूछिए या फिर ये सवाल पूछिए, what challenges had you to face particularly during the initial stages. खास तौर से इब्तिदाई मरहलों में आपको किन चुनौतियों का, चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। उसके बाद में ये सवाल पूछ सकते हैं हम उन्हें। उसके बाद देखिए, who is your inspiration, who is your inspiration, आपकी प्रेरणा कौन है, आपकी तहरीक कौन है, यानी आपसे, आपको किससे प्रेरणा मिली, किससे तहरीक मिली, ये सवाल पूछ सकते हैं। उसके बाद देखिए, how did you overcome, how did you overcome the problems and difficulties that came in your way. आपके रास्ते में आने वाले मसाइल का, मुसीबतों का, परेशानियों का आपने किस तरह, आप उन पर किस तरह गालिब आए। आपके रास्ते में जो मसाइल आए, जो मुसीबतें आई, जो प्रॉब्लम्स आए, उन पर आपने किस तरह फतेह पाई। ये बहुत अच्छा सवाल है, आप पूछ सकते हैं।
मसाइल को हल करने में आपकी मदद किसने की, आपको किसने सपोर्ट किया, ये भी सवाल पूछ सकते हैं आप। Who supported you most, आपको ज्यादातर किसने सपोर्ट किया, किसका ताउन रहा। उसके बाद ये भी सवाल पूछ सकते हैं, What do you think, what do you think are the major challenges in this field. आप ये सवाल पूछ सकते हैं उनसे कि इस मैदान में बड़े मसाइल आपके ख्याल में कौन से हैं, आप ये पूछ सकते हैं उनको। आपके ख्याल में इस मैदान में बड़ी चुनौतियां, बड़े चैलेंजेस क्या हैं। उसके बाद ये सवाल पूछ सकते हैं, What measures, what measures do you think will be effective to solve the problem. उन मसाइल को हल करने में कौन से इकदामात आपके ख्याल में मौसर या कारामद हैं। आपके ख्याल में उन मसाइल से निपटने के लिए कौन से, आपके ख्याल में उन मसाइल को हल करने के लिए क्या इकदामात मौसर हैं, कौन से इकदामात मौसर हैं। उसके बाद आप ये सवाल पूछ सकते हैं, Tell us any memorable moment in your life that delighted you most. आपकी जिंदगी का वो यादगार लम्हा जिसने आपको बहुत ज्यादा खुश किया, जिससे आप बहुत ज्यादा मसरूर हुए, वो बताइए। Tell us any memorable moment in your life that delighted you most. उसके बाद आप ये सवाल पूछ सकते हैं, Who is your role model, आपकी मिसाली शख्सियत कौन है। Who is your guide, who is your role model. आप इस तरह ये सवाल पूछ सकते हैं, Who is your role model, who is your ideal, who is your guide. आप इनमें से की कोई एक सवाल चुन सकते हैं, आप इनमें से किसी एक सवाल को मुंतखब कर सकते हैं। Who do you give the credit of your success, who do you, who do you give the credit of your success. आपकी क्रेडिट, आपकी कामयाबी की क्रेडिट आप किसको देना चाहते हैं। Whom do you give the credit of your success, आप अपनी कामयाबी की क्रेडिट किसे देना चाहते हैं, किनको देना चाहते हैं। To whom, to whom do you give the credit of your success. तीनों का मतलब एक ही है, तीनों में से किसी एक का आप इंतखाब कर सकते हैं। इनमें से आप किसी एक को चुन सकते हैं, इनमें से आप किसी एक का इंतखाब कर सकते हैं।
What are your plans for future? मुस्तकबिल के लिए आपके क्या, आपका क्या मंसूबा है, आपके क्या मंसूबे हैं। What are your future plans? What are your dreams now? What are your visions now? What will be your next target? आपका अगला टारगेट क्या होगा? इनमें से आप किसी एक को मुंतखब कर सकते हैं। इनमें से आप किसी एक का इंतखाब कर सकते हैं। What is your message for the what is your message for the young aspirants? नए ख्वाहिशमंद लोगों के लिए आपका क्या मैसेज है? What is your message for the newcomers? नए आने वालों के लिए आपका क्या मैसेज है, आपका क्या पैगाम है? What is your message for the coming generation? What is your message for the future generation? What is your message for the youngsters? Dear students, इनमें से आप किसी भी एक का इंतखाब कर सकते हैं, किसी का भी इंतखाब कर सकते हैं। इनमें से आप किसी एक को मुंतखब कर सकते हैं। Will you give any message to the world? क्या आप दुनिया को कोई मैसेज देना चाहेंगे? क्या आप दुनिया को कोई मैसेज देंगे? What message would you like to give to the world? आप दुनिया को क्या मैसेज देना चाहेंगे? What is your advice to the young aspirants? नए ख्वाहिशमंदों के लिए आपकी क्या नसीहत है? What can you do to encourage them? उनकी हौसला अफजाई के लिए आप क्या कर सकते हैं? डियर स्टूडेंट्स, ये, ये सवालात भी मोस्ट कॉमन है, आप किन को भी पूछ सकते हैं। उसके बाद में at the end of the interview आप उनको बोलिए, so glad to meet you, I am we are very glad to meet you, हमको आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। You gave us your valuable time, so thanks very much, इस तरह बोलिए। उसके बाद में शेक हैंड्स विद हिम, उनसे मुसाफा कीजिए और उनको गुड बाय, अल्लाह हाफिज बोलिए। डियर स्टूडेंट्स, बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, अल्लाह हाफिज।